हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग SEP के अंतर्गत आने वाले कक्षाएं, शिक्षण व गतिविधियों का अवलोकन तथा विश्लेषण इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे और इसका रिपोर्ट कैसे तैयार करना है इसका एक झलक देखेंगे। ठीक है, आप लोग केवल वीडियो में बने रहें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। देखिए कैसे इसका रिपोर्ट तैयार करना है इसके बारे में यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल से बताया गया है। पहले क्या कीजिएगा, सबसे पहले आपको एक अपना कॉपी ले लीजिएगा, ठीक है, जिसमें आपको इस तरीके से ऊपर हेडिंग बना देना है, कक्षा शिक्षण व गतिविधियों का अवलोकन तथा विश्लेषण। ठीक है, उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पे विद्यालय का नाम, संकुल संस्थान केंद्र का नाम, प्रखंड प्रशिक्षु का नाम या शिक्षिका का नाम, वर्ग क्रमांक, खंड संस्थान का नाम, सत्र, अवलोकन कक्षा, तिथि, विषय, विषय वस्तु, जिस विषय वस्तु के लिए आप बना रहे हैं वो। उसके बाद आप यहाँ से उसके बारे में लिखना स्टार्ट कीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले क्या लिखना है आपको, कक्षा का अवलोकन, यानी वर्ग कक्ष का आपने क्या अवलोकन किया उसके बारे में लिखना है। जैसे अवलोकन का अर्थ है कक्षा प्लस कक्ष प्लस अवलोकन। इससे तात्पर्य यह है कि कक्ष का अर्थ है कमरा और अवलोकन का अर्थ है निरीक्षण करना, अर्थात कक्षावलोकन का अर्थ है कक्षा कक्ष में हो रही गतिविधियों का निरीक्षण करना। कक्षावलोकन में कक्षा संबंधित सभी बातों का अवलोकन करना, यानी कितनी टोटल कार्य कक्षा में हो रही हैं वे सभी कार्यों का अवलोकन करना। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे अपने रिपोर्ट में तैयार कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट देकर आपको वहाँ पे बनाना पड़ेगा। जैसे कक्षा कक्ष का रख रखाव एवं बैठक की व्यवस्था कैसी है उसके बारे में चर्चा करना है। हर क्लास में कैसी है इसके बारे में आप चर्चा कर सकते हैं। उसको मुख्य बिंदु के तौर पे आप पॉइंट दे दे करके आप यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, जैसे विद्यालय में कक्षा एक से चार तक के विद्यार्थियों के बैठने के लिए चटाई और दरी की व्यवस्था है एवं कक्षा पाँच के लिए डेस्क की व्यवस्था है। जो भी व्यवस्था हो आप अपने स्कूल के अंतर्गत यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद आते हैं सेकंड पॉइंट पे, जैसे कक्षा का अनुशासन। ठीक है, कक्षा का अनुशासन कैसा है। कक्षा में प्रवेश करने से पूर्व प्रत्येक छात्र छात्रा पंक्तिबद्ध छोटे से बड़े क्रम में खड़े होकर दैनिक प्रार्थना, जो भी आपके यहाँ प्रार्थना होती है वो प्रार्थना थोड़ा सा चर्चा कर दीजिएगा। उसके पश्चात पंक्ति में कक्षा में जाते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ को आपको लिखना है। उसके बाद आ जाइए अगले पॉइंट पे, शिक्षण विधि कैसी है उसके बारे में चर्चा करना है, ठीक है। विषय आप जो भी है वो लिख लीजिएगा, पाठ का विवरण कीजिएगा और शिक्षिका का विवरण, प्रश्नोत्तरी विधि, और ये प्रश्नोत्तरी विधि पर थोड़ा सा चर्चा कर देना है, ठीक है। देखिए हमने ये चर्चा की है। उसके बाद आ जाइए प्रश्नोत्तरी विधि के बाद आप व्याख्यान विधि, व्याख्या विधि पे चर्चा कीजिएगा। व्याख्या विधि वह माध्यम है जिसमें विषय वस्तु के कठिन अंशों का सरल से सरल भाषा में छात्रों के मानसिक रुचि स्तर के अनुकूल गहराई के साथ विश्लेषण करके इस प्रकार समझाया जाता है जिसमें कि विषय वस्तु उन्हें अधिक स्पष्ट, सुगम और बोधगम्य होने लगी। यानी इतनी सरल भाषा में समझाइए कि बच्चे को एकदम सिंपल भाषा में समझ में आ जाए। उसके बाद आ जाइए विवरण विधि। विवरण विधि में इसका भी जो उद्देश्य है उस पर चर्चा करेंगे। जैसे विवरण देने का उद्देश्य होता है छात्रों के मस्तिष्क के में चित्र बनाना, जिससे छात्र विषय वस्तु को पूर्णतः समझ सके, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। और उसके बाद आ जाइए वर्णन विधि। वर्णन विधि में हमने यहाँ शॉर्ट कर दिया है, लेकिन आप इसमें और जोड़ सकते हैं। वर्णन विधि वह विधि है जिसके माध्यम से किसी विषय वस्तु तथा घटना का छात्रों के समझपूर्ण शाब्दिक चित्र प्रस्तुत किया जाता है। इस विधि के माध्यम से किसी घटना, दृश्य एवं नियम तथा सिद्धांतों का विस्तारपूर्वक वर्णन किया जाता है। इसमें हमने क्या छोड़ा है वो चर्चा थोड़ा कर देते हैं। इसमें अध्यापिका क्या क्या कार्य करवाती हैं, तो अध्यापिका के बारे में यहाँ के बाद, ठीक है, आपको दो तीन पैराग्राफ उसके बारे में लिखना होता है। उसके बाद आ जाइए अगले पॉइंट पे आते हैं, स्पष्टीकरण विधि। इस विधि के अंतर्गत हम किसी भी वस्तु, विषय वस्तु को सरल, सुगम तथा बोधगम्य बनाने के लिए शिक्षक स्पष्टीकरण विधि की सहायता ले सकते हैं और अगम्य, असंचरित, संरचित तथा कठिन प्रकरणों को इस प्रकार छात्रों के समझ में आ जाए। इस विधि में स्पष्टीकरण दिया जाता है कि कैसे किसी भी टॉपिक को एकदम छोटे से छोटे भाग में समझाया जाए ताकि बच्चों के समझ में आ जाए। अगली पॉइंट है कहानी कथन विधि, ठीक है। कहा हर किसी भी पॉइंट को आप कहानी कथन विधि से बच्चों को जल्दी समझ में आता है, ठीक है। इसीलिए हर टीचर बच्चों को समझाने के लिए कहानी कथन विधि का प्रयोग करे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। उसके बाद वाद विवाद विधि। वाद विवाद विधि एक मुख्य पॉइंट है, इस पर विस्तार से चर्चा की जानी चाहिए। वाद विवाद दो या दो से अधिक दो व्यक्तियों द्वारा विचारशील चिंतन है। ये एक ऐसा टॉपिक है, ये भावनात्मक टॉपिक है। इसमें व्यक्तियों के भावनाओं से, से मतलब प्रश्न किया जाता है कि व्यक्ति सोचता क्या है। वाद विवाद में क्या होता है कि आप एक दूसरे के के बारे में क्या सोचते हैं उसके बारे में चर्चा की जाती है।
उसके बाद आते हैं समालोचन, क्या क्या यहाँ पे कमी है उसके को लिखना है। कुछ कुछ पॉइंट दे करके लिख सकते हैं, जैसे विद्यार्थियों को गृह कार्य नियमित रूप से दिया जाता है, किंतु कुछ विद्यार्थी गृह कार्य करके नहीं लाते हैं। कुछ विद्यार्थी ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं, जबकि पढ़ाई समय सारणी के अनुसार होती है। जो भी पॉइंट है आप वहाँ दे करके लिख सकते हैं, जैसे हमने निम्न पॉइंट देकर लिखा है। उसके बाद आप सुझाव दे सकते हैं, आप अपने से कुछ सुझाव दे सकते हैं, जैसे श्यामपट्ट की मरम्मत करवाई जानी चाहिए जिसमें लिखने में आसानी हो तथा विद्यार्थियों को स्पष्ट रूप से दिखे। विद्यार्थी विद्यालय में लिखने के लिए डेस्क की व्यवस्था सभी कक्षाओं में होनी चाहिए। जो जो पॉइंट है आप यहाँ पे सुझाव अपना दे सकते हैं। इस तरीके से आपका ये रिपोर्ट SEP का ये रिपोर्ट तैयार हो जाएगा। ठीक है, I hope आपको ये वीडियो में कुछ ना कुछ ज़रूर मदद मिली होगी। अगर आपको थोड़ा भी ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पॉइंट पे मिलेंगे, SEP के दूसरे पड़ाव पे मिलेंगे जिसमें एक्शन रिसर्च के बारे में चर्चा की गई होगी। और अगला होगा एक्शन रिसर्च के बाद हम यहाँ पे अगला वीडियो डालेंगे बच्चों में से बातचीत का विश्लेषण। बच्चों से बातचीत करके हमें क्या मतलब कि समझ में आया, बच्चे क्या सोचते हैं, फिर एक्शन रिसर्च में क्या करना है, वो सारे मुख्य बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। अभी तीन और बच गए, उस तीनों को हम जल्द ही जल्द आपके सामने लाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तब तक आप चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।